बहराइच में प्रयागपूर ठाना छेत्र के रहने वाले युवक की अचानक तबियत खराब होती है और युवक भी होशी की हालत में आ जाता है देखते ही देखते अब परीजनों को यलगने लगा कि उनके संग्रक्षक की मौत हो गई है मरीज के शरीर में किसी भी तरह की अक्टिविटीज नहीं हो रही थी इसके बाद जब परीजन मरीज को भाराइच मेटकल कॉलेज लेकर आते हैं तो ड्यूट्यू पर टैना डॉक्टर शाहीर रहमत खानून को रिसीव करते हैं और इलाज सुरू करते हैं डॉक्टर को पहली नेजर में देखकर तो यहीं लगता है कि यूवक की मौत हो गई है लेकिन जब डॉक्टर यूवक के सीने पर बैश्ट गए और CPR लगतार करने लगे तो 20 से 25 मिनट के CPR करने के बाद भीवकी जयान में जयान लोट आई जिसका इलाज बहराइच मेटकल क कोलेज के मेर्जेंसी वार्ड में तैना डॉक्टर शैर एहमत खान ने बताया कि उनके जिन्दगी का एक बड़ा अच्यूमेंट है क्योंकि लगतार मेहनत रंग लाई है और यूवक की जान में जान लोट आई है उन्होंने बताया कि अब ठीक है और उसको डिस्चार्ज क करता है और अगर उपर वाला उसका साथ देता है तो एक अच्छे डॉक्टर के लिए बहुत बड़ी कुश्य की बात है जब वो आये हैं यह नंके यादो नाम का पिशेंट था उनके जो परिवार वाले हैं उनको ले करके जब आये थे उनको बोल रहे थे कि शैद यह अब मैंने देखा फर भी मुझे कहीं नहीं मुझे लग रहा था कि पूरी तरह से डायलेट नहीं हुई हैं फिक्स नहीं थी अधी मैंने कोशिश किया मैंने कॉंटिन्यू 20 से 25 मिर तक CPR किया किया सी प्यार करने के बाद में मुझे थोड़ा सा उक्सिदन सपोर के साथ मैंने और रिवाइब होगा पैषिंट कितने घंटे के सब्षक के वह और बा सब्षिण हम जिन्दा करना यह कहना सही नहीं है क्यों कि वह पेषेंट पूरी तरह से वहSi्ट नहीं होई थी उसकी कहीना कहीन वह जी बित था इслиए वह वह जेड़ी से अर्बस से पैफ और वेडिकल साइंस के लिए बहुत अच्छा लग रहा है और किसी भी डॉक्टर के लिए यह प्रॉड बॉवमेंट होता है जब वो कोशिश करता है और कोई भी पेशेट उसके सामने बच जाता है